Reasoning का क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पर हमें इस क्वेश्चन मार्क की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। यहाँ पर जो रिलेशनशिप 18 और 9 में है, सेम वही रिलेशनशिप 12 और क्वेश्चन मार्क में है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले 18 और 9 में रिलेशनशिप फाइंड आउट कर लेते हैं। 18 से 9 कैसे ला सकते हैं दोस्तों, 18 में 2 से भाग दे दीजिए तो आपका 9 आ जाएगा। सेम यही लॉजिक दोस्तों हम 12 और क्वेश्चन मार्क के साथ अप्लाई करते हैं। 12 में 2 से भाग देंगे तो आएगा हमारा 6, लेकिन 6 हमारे किसी भी ऑप्शन में नहीं दे रखा है, इसका मतलब ये लॉजिक एकदम इनकरेक्ट है। अब दोस्तों हम लोग देखते हैं 18 से 9 कैसे ला सकते हैं। दोस्तों 18 का स्क्वायर कीजिए, ये आएगा हमारा 324 और 324 के तीनों अंकों को जोड़ दीजिए, ये हमारा 9 आ जाएगा। सेम यही लॉजिक दोस्तों हम यहाँ पर 12 के साथ अप्लाई करते हैं। 12 का स्क्वायर किया, ये आया 144 और 144 के तीनों अंकों का एक फन निकालिए, ये आ जाएगा दोस्तों आपका 9, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ए।